नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी शुभचिंतक। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। 2021 की दीपावली निकल चुकी है और उम्मीद करती हूँ कि सबकी दीपावली बहुत खुशियों भरी रही होगी। सबने दीपावली का आनंद लिया होगा, एंजॉय किया होगा, पूरे परिवार के साथ घुल मिल के बहुत अच्छे से दीपावली मनाई होगी। ये भी कामना करती हूँ कि इस दीपावली से अगली दीपावली तक सबकी झोलियाँ खुशियों से भर जाएं और सबकी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएं और सबकी जितनी भी विघ्न बाधाएँ हैं अपने परिवार में किसी भी प्रकार की, वो सब दूर हो जाएं। माँ लक्ष्मी सबको पूरा साल खुश रखे और उनके धन दौलत से हर तरह से बरकत रखे। <clears throat> आगे बात करूँगी कि दीपावली पर जो उपाय किए जाते हैं, जो पूजा आराधना की जाती है, जिस तरह से जो भी टोटके किए जाते हैं, वो सब बहुत फलदायी और पक्के होते हैं। देखिए, इन पाँच दिनों में धनतेरस से लेकर भैया दूज तक की रातें बहुत महत्वपूर्ण हैं। ये रात्रियाँ बहुत महत्वपूर्ण होती हैं क्योंकि इस पर किए गए उपाय बहुत ही शुभ होते हैं और बहुत ही जल्द रिजल्ट देने वाले होते हैं। आप क्या करें कि अगर आप दीपावली पर, धनतेरस पर, छोटी दिवाली पर कोई भी उपाय नहीं कर पाए हैं, मान लीजिए बहुत सारे कारण हो जाते हैं कि समय नहीं मिलता, बेटियों को कोई कोई कारण हो सकता है, माता-पिता की कोई मजबूरी हो सकती है, बच्चों का कोई भी कारण हो सकता है कि वो कोई उपाय ना कर पाए हैं, तो मान लीजिए कि अगर आगे आप कब करना चाहें तो उन उपायों का आज मैं बता रही हूँ आपको कि शनिवार की जो दीपावली के बाद रात्रि आ रही है, एक तो भैया दूज है उस दिन, और वो ये पाँच दिन जो उपाय करने की रात्रियाँ होती हैं उनमें वो शामिल है। शनिवार की रात्रि यानी कि कल की रात्रि शामिल है। कल की रात्रि को लास्ट उपाय आप बहुत आराम से कर सकते हैं, आपको बहुत ही शुभ होगा। और आप जानते हैं कि दीपावली के बाद की जो शनिवार की रात्रि है उस पर शनिवार को तो वैसे भी किए गए उपाय सारे पक्के होते हैं, लेकिन चूंकि ये इन पाँच दिनों में जो पंच दिन दीप कहे जाते हैं, दीपदान कहा जाता है, इनमें जो रात्रि पड़ रही है इसका तो उपाय किया गया बहुत ही अचूक होता है, फलदायी होता है। तो जो उपाय अगर आप कोई नहीं कर पाए हैं तो उन सब का एक मुश्त निचोड़ जिसे हम कहते हैं ना कि एक ही उपाय आप ऐसा करें जिससे वो सारे उपायों की जो आपकी मनोकामनाएं थी, चाहे विवाह शादी में बाधाएं हैं, चाहे नौकरी में रुकावटें हैं, चाहे संतान प्राप्ति में बाधाएं हैं, चाहे बिजनेस में नुकसान है। इस तरह के कोई भी जो उपाय हैं आप कर रहे थे और नहीं कर पाए हैं और आपके रह गए हैं, तो आप शनिवार की रात्रि को ये उपाय सारे की एक ही उपाय, सबका एक ही उपाय आप कर सकते हैं, जो कि मैं बताने जा रही हूँ। अच्छा, मैं आपको ये भी बताऊंगी कि ये उपाय आप किस तरह से कर सकते हैं। video के लास्ट तक जुड़िए रहेगी रहिएगा, क्योंकि उपाय का दो तरीके बताऊंगी आपको। दोनों तरीकों में से जो भी आपको पसंद आए वो आप कर लीजिएगा। video में उपाय बताना शुरू करूँ उससे पहले छोटा सा निवेदन करना चाहूँगी कि video अगर आप बहुत प्यार से देखते हैं तो प्लीज़ video को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको इसी तरह के video लगातार मिलते रहें और आप इन उपायों का लाभ लेते रहें। बात करूंगी उपाय की। देखिए, आपके शनिवार की रात्रि को आप वैसे भी दीपदान तो करेंगे ही। इन पांच रात्रि में हम दीपावली को छोड़कर बाकी चार जो रात्रियां होती हैं, हम चाहे दो ही दीपदान करें, लेकिन हम अपने मेन गेट पर दो दीपदान अवश्य करते हैं। तो कल शनिवार की रात्रि को जब आप दीपदान करें तो आप एक काम करें कि उस वक्त आप गाय का गोबर होता है, गाय के गोबर से, मैं गाय का गोबर कह रही हूँ, आप इतना ध्यान से सुन लीजिए कि गाय का गोबर ही हो, भैंस का या इस तरह का कोई गोबर ना हो। तो गाय के गोबर से छोटा सा दीपक बहुत सुंदर सा बना लीजिए। ये नहीं कहूँगी कि बहुत कलाकारी की ज़रूरत है, लेकिन हाँ, उसमें जो भी आप तेल वगैरह डालना चाहेंगे वो आराम से डल जाए उसमें और बत्ती लग जाए उसमें। अब आपको उसमें sarson ka tail डालना है। एक तो शनिवार है, दूसरा गाय के गोबर का जो दिया होता है वो तेल से ही जलता है, तो उसमें आप तेल डाल लें और तेल के अंदर आप एक चुटकी चीनी डाल लें। चुटकी चीनी डालने के बाद आप उसमें, आपके पास अगर पुराना गुड़ पड़ा हो तो बहुत अच्छी बात है। ये उपाय यही कहता है कि उसमें पुराना कोई गुड़ पड़ा हो, जैसे महीने दो महीने का, चार महीने का, छः महीने का, साल भर का कोई गुड़ पड़ा हो, तो वो उसमें एक कंकरी यानी कि एक डली छोटी सी उसमें डाल दें। तेल तो मीठा है ही, आपने चीनी डाल दी उसमें, उसमें गुड़ गुड़ की एक छोटी सी डली डालिए और रुई की बत्ती लगा के और उस दीपक को प्रज्वलित करिए। आपका जो मेन गेट है उस मेन गेट के बीचों बीच सेंटर में उस दीपक को रखना है आपको, और उसकी बत्ती बाहर की तरफ होनी चाहिए, उसकी बत्ती बाहर की तरफ होनी चाहिए। और इस दीपक के पास आप अपनी प्रार्थना करें, अगर विवाह शादी में देरी है तो, नौकरी में रुकावटें हैं तो, और अगर आपके उसमें धन संपत्ति को लेकर परेशानियां हैं तो, और अगर आपके वंश वृद्धि की या संतान प्राप्ति की परेशानी है तो, उसके लिए आप जो भी आपकी मनोकामना है, किसी भी प्रकार की मनोकामना है जो Diwali की रात्रि पर नहीं कर पाए हैं, वो मनोकामना पूर्ण करने का ये पक्के तौर से एक रात्रि है जिस पर आप सौ परसेंट रिजल्ट के लिए यहाँ उपाय कर सकते हैं। इस पर आप विनती प्रार्थना करने के बाद वो दीपक जले। लेकिन चूंकि इस दीपक के साथ एक शर्त जुड़ी हुई है कि जब तक दीपक प्रज्वलित रहे और तब कोई घर का सदस्य बाहर ना निकले। तो मान लीजिए आप साढ़े सात, आठ बजे के रात्रि हो जाती है, तब उस वक्त दीपक जला लेते हैं। अब दीपक तो आपने जला लिया और घर के किसी सदस्य को किसी को काम पड़ गया और वो बाहर निकलना चाहेगा तो वो कैसे निकलेगा? नहीं निकल पाएगा। तो दीपक ऑफ हो जाए अपने आप से, तब उसके बाद वो बाहर निकल सकते हैं, आप तब जा आ जा सकते हैं। लेकिन मान लीजिए उतनी देर में किसी को काम पड़ जाए जब तक दीपक ऑफ ना हो, तब आप फिर क्या करेंगे उस दौरान? आप दीपक के पास से नहीं निकल सकते। ये इस उपाय की शर्त है कि वो जो दीपक आपका है शनिवार की रात्रि का, उसके पास से कोई सदस्य घर का बाहर नहीं निकलेगा। अब इसका दूसरा तरीका बताती हूँ आपको कि इसको फिर कब कैसे किया जाए कि घर के सदस्यों को कोई रुकावट भी ना हो आने जाने की और आपका उपाय भी हो जाए और आपकी मनोकामना पूर्ति भी हो जाए, जिसके लिए भी, जिस कामना के लिए भी आप ये दीपक प्रज्वलित करेंगे। आप एक काम करिए कि सब घर के जब आपका काम निपट जाए, सारा पूरा काम निपट जाए, घर के सदस्य जब घर में आ जाएं, पूरे जाना आना हो जाए, जब सारे सो जाएं, मान लीजिए रात के नौ बज जाते हैं, साढ़े नौ, दस बज जाते हैं, पूरे घर के लोग सारे अपने घरों कमरों में अपने टिक गए हैं, आराम से सोने चले गए हैं। उसके बाद से करिए इस उपाय को। लड़के लड़कियां भी करें, मम्मी पापा भी करें, अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए इस उपाय को कर सकते हैं। तो अब आप दीपक जलाइए बीच सेंटर में, अब घर का कोई सदस्य बाहर नहीं जाएगा और आपकी मनोकामना पूर्ण होगी, आपका उपाय भी पूरा हो जाएगा। दीपक जलता रहेगा रात भर, अपने आप ऑफ हो जाएगा, आपको बाहर जाना नहीं है। तो ये था मेरा छोटा सा एक उपाय बताना आपको कि अगर नहीं कर पाए हैं तो अब कर लीजिए। video Achcha Laga Ho To प्लीज़ video को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ किसी अगले video में, तब तक के लिए जय लक्ष्मी माता अवश्य लिखें, आप पर कृपा बनी रहे।